Welcome to Info Trade. तो साथियों, एक न्यू वैकेंसी निकल कर आई है, बहुत अच्छा डिपार्टमेंट है। तो यहाँ थोड़ा सा कंफ्यूजन स्टूडेंट्स को इसलिए हो रहा है, सर डिप्लोमा मांगा एक साल के लिए, तो जो डिप्लोमा वाले हैं ना वो भी अप्लाई कर सकेंगे इस वैकेंसी पे, और साथ ही साथ जो हमारे आईटीआई वाले स्टूडेंट्स होंगे वो भी इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। बट उससे पहले एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट जो कि क्या है मैं आपको देना चाहता हूं। अगर आप Info Trade Application को, अगर आपने यूट्यूब चैनल को, एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया है तो डाउनलोड कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा, क्योंकि कल यहाँ पे हमने आपके लिए क्या चलाई थी जी, BARC की मैराथन क्लासेस चलाई थी। तो इस क्लासेस को जाके देखो, धीरज सर ने बहुत अच्छी तरीके से सारी क्लासेस आपको प्रोवाइड कराई थी और डिप्लोमा की सारी क्लासेस भी यहाँ चल चुकी है। और उससे रिगार्डिंग हमारा जो एप्लीकेशन पे जितने भी BARC के कोर्सेज हैं सभी में ही लाइव क्लासेस चल रही हैं। तो अभी भी समय है, अभी भी 15-20 दिन है। अगर आपको लगता है कि कुछ कमी रह गई है आप में तो ये सोल्व हो सकती है, ये सोल्व हो सकती है BARC 2.0 स्टेज सेकंड के लिए, BARC फर्स्ट स्टेज फर्स्ट के लिए। चलिए जी, तो चलते हैं सीधा का अपने नोटिफिकेशन की तरफ, जो कि नोटिफिकेशन आया हुआ है मेरा कहां से, VCRC यानी sir ICMR vector control research centre की तरफ से, मेडिकल कॉम्प्लेक्स इंदिरा नगर पोडू पुडुचेरी की तरफ से निकल कर आया। तो नोटिफिकेशन कब आया यहां से ये देखेंगे। तो यहां जो मैं आईटीआई वाले जो वैकेंसी है केवल उसकी तरफ फोकस करूंगा, ठीक है। ये कंप्यूटर साइंस की है, अगर आपने फर्स्ट क्लास बैचलर डिग्री करी है तो भी आप कर सकते हैं, फर्स्ट क्लास इंजीनियर डिप्लोमा करा है तो इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं, ठीक है, क्लियर। पोस्ट कोड टी ए, साई साइको वाला जो होता है ये होता है, केमिस्ट्री वाला ये होता है, ठीक है। मैं आपको ले चलता हूँ सोशोलॉजी, जो सोशल वर्क है ये उनके लिए होगा। Name of the post, education qualification, इसमें फर्स्ट ईयर 3 बैचलर डिग्री होनी चाहिए, ठीक है। चलिए तो चलते हैं सीधा कहाँ, चलते हैं हम सीधा कहाँ आपको लेके इस वैकेंसी की तरफ, जो कि इसमें अच्छी तरीके से बिल्कुल स्पष्ट रूप से ये उन्होंने कहा है कि हाँ यहाँ आईटीआई वाले कैंडिडेट्स भी इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तो अगर आप देखेंगे ज़्यादातर इसमें नॉन टेक की वैकेंसी, देखिए ये रहा रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशन, ठीक है। तो जो आरएसी वाले स्टूडेंट्स होते हैं वो इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं अच्छी तरीके से। पोस्ट एक होगी, ओबीसी पे है। असेंशियल क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया, एज कितनी होनी चाहिए, 28 साल इसकी एज होनी चाहिए। ट्वेल्थ मांगा गया है और सब्जेक्ट इंटरमीडिएट पास साइंस से होनी चाहिए, पचपन मार्क्स, पचपन परसेंट मार्क्स होने चाहिए और एटलीस्ट एक साल का डिप्लोमा होना चाहिए refrigeration air condition from a government recognise institute. तो यहाँ जो ये वाला पॉइंट है ना, एटलीस्ट 1 ईयर डिप्लोमा, तो ये जो 1 ईयर डिप्लोमा वाला है ना, तो यहाँ डिप्लोमा क्या एक साल का होता है, खुद सोचो।
क्या होता है, तो यहाँ आईटीआई वाले स्टूडेंट्स जो है ना वो फॉर्म को इसको फिल कर सकते हैं। तो ये आईटीआई वालों के लिए वैकेंसी निकल कर आई थी। प्लम्बर वालों के लिए वैकेंसी निकल कर आई है, टेक्नीशियन ग्रेड पे इतना होगा, पोस्ट एक है, वो ही दो साल मांगा गया है। और आईटीआई किसमें होनी चाहिए आपको, one year, at least one year diploma किसमें होना चाहिए जी, प्लम्बिंग में होना चाहिए। तो इस फॉर्म को ऐसे स्टूडेंट्स को यहाँ फिल कर सकते हैं जो कि उसने किस किस लिए मांगा गया है। ओके, अगला क्या, कौन सा, लेबोरेटरी अटेंडेंट की पोस्ट है। तो लेबोरेटरी अटेंडेंट में क्या क्या मांगा गया है, टोटल इसमें 19 पोस्ट होंगी, दसवीं पास होनी चाहिए, 50% मार्क्स होना चाहिए और प्लस आपके पास एक साल का वर्किंग एक्सपीरियंस होना चाहिए इस लेबोरेटरी अटेंडेंट में। तो लेबोरेटरी अटेंडेंट में अगर आपने फॉर्म फिल किया है या आपके पास एक्सपीरियंस है तो इस फॉर्म को आप फिल कर सकते हैं। तो Instrument Mechanic वाले स्टूडेंट्स के लिए यही है, तो Instrument Mechanic वाले भी स्टूडेंट इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ जो पोस्ट नेम है हमारा, पोस्ट कोड जो है L A I M, I M मतलब Instrument Mechanic. ओबीसी वालों के लिए एक सीट है इसमें, दसवीं पास होना चाहिए, पचास परसेंट मार्क्स होना चाहिए और वही सेम क्राइटेरिया जो उसमें मांगा गया है। ठीक है, क्लियर। तो यहाँ से, से इन्होंने अच्छी तरह कह दिया है Instrument Mechanic, प्लम्बर, आरएसी वाले इस आईके वाले स्टूडेंट्स इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। अफसोस फिटर, इलेक्ट्रिशियन, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक वाले इस फॉर्म को फिल नहीं करेंगे। ठीक है, तो जो आपकी थोड़ी सी कंफ्यूजन हो रहा था कि सर यहाँ कब होगा, क्या नहीं होगा, ठीक है, क्या आईटीआई वाले इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं, डिप्लोमा मांगा, मांगा गया एक साल का, तो वो वही है। ठीक है, क्लियर। तो यहाँ से इसकी ऑफिशियल वेबसाइट ये होंगी, इन पे जाके आप विजिट कीजिएगा ताकि सारी डिटेल आपको यहाँ मिल सके अच्छी तरीके से। पेमेंट और एप्लीकेशन फीस की बात करते हैं तो सर तीन सौ रुपये फीस होगी, प्लस पेमेंट गेटवे चार्जेस होगा। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि ये होगा। और जो women's candidate belonging to S C S T होंगे उनको कोई भी फॉर्म करने की जरूरत नहीं होगी। ठीक है जी, क्लियर। तो उसने बताया गया है कि सिलेक्शन ऑफ पोस्ट के लिए बात करते हैं किसकी, टीए टेक्निकल असिस्टेंट पे पोस्ट है, तो उसने बताया गया है प्लम्बर पे हो गया, आईएम पे हो गया और आरएसी पे हो गया। तो यहाँ इन्होंने अच्छी तरह बताया क्योंकि पोस्ट जो है आपकी किस नाम से निकली है सर, टेक्निकल असिस्टेंट के नाम से निकली हुई है। तो यहाँ इसमें आपको इतना ये पूरा आ गया। रिलेवेंट सब्जेक्ट में साठ होगा, general intelligence, general awareness, quantity aptitude, English, number of question साठ इतने होंगे, मैक्सिमम मार्क्स इतने होंगे, टाइम आपको इतने मिलने वाला है। टेक्नीशियन फर्स्ट की बात करते हैं तो टेक्नीशियन फर्स्ट में ये सब होगा। लेबोरेटरी अटेंडेंट की बात करते हैं तो देख लीजिएगा, जिस भी आप जो भी आपने पोस्ट के लिए अप्लाई किया हुआ है तो सभी के लिए इन्होंने सिलेबस को ओपन कर दिया है। एज लिमिट की बात करते हैं तो एज लिमिट तो वही जो एज रिलैक्सेशन मिलता है आपके एस सी एस टी वालों को, तो इसमें बस वही मांगा गया है। ठीक है जी, तो ये अच्छी वैकेंसी है क्योंकि ये विभाग इतनी वैकेंसी निकालता नहीं है, बट इस बार वैकेंसी आई है तो अच्छी वैकेंसी निकल कर आई है। ठीक है, तो ये पीडीएफ बहुत बढ़िया साथियों। तो यहाँ जो इम्पोर्टेंट दस्तावेज थे, हाईलाइटेड पॉइंट थे, वो मैंने आपको यहाँ बता दिए हैं। ठीक है, क्लियर। तो किसी का कोई डाउट हो तो इसके नीचे मुझे सेंड कर दीजिएगा। ओके, तो इसमें देखो अब है नहीं कुछ भी, केवल इसमें क्या-क्या मांगा मांगा गया है, क्या-क्या मांगा जाएगा, बस इसमें वही है। चलिए जी, तो आज के लिए फिर इतना ही। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं तब तक अगले वीडियो में, तब तक सभी दोस्तों को बाय बाय।